नमस्कार दोस्तों टॉप टन हिंदी में आपका एक बार फिर से स्वागत है हम अपने चानल पर लगाता है आपके लिए इंट्रस्टिंग और फ़नी वीडियोस लेकर आते हैं कुछ ज्यादा ही जल्दी बे थी तबी इंसे लोगों के साइड होने का थोड़ा भी इंतजार नहीं हुआ जिस वज़े से ये बैरियर उठा गर दूसरों से आगे जाने की कोशिश कर रही थी पर अफसोस पापा की परी बैरियर का वज़न नहीं उठा पई जिस वज़े से दूसरों से आगे निकलना तो दूर अपने सामान के साथ खुद भी बीच रास्ते में गिर पड़ी बहुत बुरा हुआ दीदी के साथ आज तो पापा की परी का सब के बीच में मजाग बन गया ओ तरी ये क्या बबाले रे बबाबा अरे भाई हम लोग केचप को प्लेट में लेकर खाते हैं पर शायद ये टोमेटो केचप इन दीदी को इतना बसंद आया कि इन्हों ने केचप की पूरे कमरे में ही बारिश कर डाली और अपने मुग पर भी केचप का फेशल कर लिया अरे भाई इनको ये केचप की बोटल दे किसने दी खोलने को ऐसे तो ये मौतरमा घर का पूरा सामान बरबात कर देगी और दीवारों पर रंग बे रंग गेच्चे द्रबना देगी मुझे नहीं रहने तुम्हार सत मैं जा रही हूँ अबे जा पस ट्रेन हो लड़की एक गई दूसरी आती है गेच्चे द्रबना देगी आज तो पापा की परी पापा की शेर नहीं बन गई है क्या घजब का डायलोग मारा दीदी ने बिचारे लड़के का मुझी बन कर दिया अब तो इन महाशे का पत्ता साफ जड़ा इन महाशे को कोई बताओ की बेटा दीदी को तो चार क्या आठ बंदे मिल जाएंगी पर तीरा क्या हो गरेका लिया अब तो इन भाई सहाब को पूरी जिंदीगी सिंगल ही रहना पड़ेगा इसे कहते हैं कहीं पर निगाहें और कहीं पर निशाना लगता है व्यक्ति इन दीदी के अच्छी तस्वीर नहीं ले पा रहा था इस वज़ा से दीदी को इतना गुसा आ गया कि इन्होंने सीधा बॉल मारा भेग कर सारे पुरुशों के लिए एक महत्वफुर्ण सूचना हाई और जंदगी में किसी के साथ भी मजाग कर लेना पर लड़की की फोटा किशते समय कोई मजाग नहीं चलेगा पर ना आपके कैमरे के साथ सथ आपका मूँ भी तूट सकता है अभी तक तो यह सुना था कि लड़कियों को ढग से गाड़ी रोकनी नहीं आती पर इधर तो नजाराई कुछ लगे यहां तो इन महतरमा को गाड़ी चलानी ही नहीं आती महतरमा अपनी स्कूटी को पीछे करना की कोशिश में थी पर यह स्त्री है सीधा काम करना इन्हें आता ही नहीं है में स्कूटी पीछे कर रहे थी and पीछे ओने जगा स्कूटी आगे बढ़ गई और दीदी अपनी स्कूटी के साथ सीधा गिरी भगवान के चरणों में लगता है भगवान का एशारा है कि दीदी को बाहर स्कूटी नहीं चलानी चाहिए दीदी नाश्ते गाते हुए रील बनाना चाहती थी जिसमें वो इतना खो गई कि उनको पता ही नहीं चला कि उनका कैमरा चूरी हो गया और वो नाश्ती ही जा रही है पर ये क्या दीदी को पता भी चल गया कि उनका कैमरा गायब हो गया पर फिर भी दीदी अपने कदमों को नहीं रोक पा रही भाईयों ये कोई दारू को नहीं बलकि सोशल मीडिया का जादू है जिसकी विज़ा से आज कल सब पागल हो रहे हैं और इस पागलपन के चक्कर में आज दो दीदी को खड़े बैठे हजारों का चूना लग गया पोपट हो गया दीदी का लड़कियों की हर फंक्शन में फोटो अच्छी आनी चाहिए और वो हर शादी पार्टी में अच्छी लगनी चाहिए जिसके लिए लड़कियां कुछ भी कर सकती हैं जैसी कि अमोतर्मा कोई देख लीजी ये अपनी साइस से दुगनी साइस की ड्रेस पहन कर पाटी में आतो गई पर ये शायद इस ड्रेस को नहीं समाल पाई और सीडियों पर ही लुड़क पड़ी पर भाई साहब ये नारी है ये यहाँ भी अपना फोटो शूट शुरू कर सकती है दोस्तों अगर तुम रोड़ पर घलती से ट्रक के सामने आ गए तो शैह तुम बच भी जाओगे पर अगर तुम रोड़ पर लड़की होगे आगे आगे आप पीछे गाड़ी चला रहे हो तो तुमारा ठोकना पक्का है जैसे कि इस बिचारे लड़की के साथ हुआ इसके आगे स्कूटी से जा रही मैडम काफी दूर से लेफ्ट मुढने के लिए इंडिकेटर दे रही थी फर बाद में ये मुड़ी राइट साइड और उनके चक्कर में बिचारा वो लड़का भी ठुक गया अरे भाईयों अगर देश में ये वाँ कुछ जीवे देखने चाहते हो तो वाहों मिलकर कदम उठाएं और इन लड़कियों की स्कूटी जीन कर इंग से साइकल चलवाएं केट वॉक करके चलने वाली लड़कियां जब रोलर स्केट्स पर चलती हैं तो नतीजा कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है कैर शायद इन दीदियों खुद भी पता था कि ये लड़के की जरूर तभी ये छोटे-छोटे कपड़े पहन कर आई जिससे गिरने के बाद उनके कपड़े न फट जाएं वा यार मान गए दीदी की समझदारी को लगता है पापा की परी ने आज पहली बार किचन में कदम रखा है तब इने ये भी नहीं मालूम कि दूद को गरम कैसे करते हैं गैस पर रखा हुआ दूद जैसी गरम होकर उपर की तरह उठा दीदी को लगा कि याग लग गई और उन्होंने दूद के बरतान में पानी भर दिया और जल्दी हुई गैस को हमारी अकलमंद नारी पानी से बुझा रही है अरे भाई साहब इन दीदी को कोई बताओ कि गैस चालू में ओन ओफ करने के लिए स्विच भी होता है पागल है वो लोग जो कार में बैट कर बैक गेट डाल कर फिर अपनी कार को पीछे करते हैं और उसे पाक करते हैं अरे भाईो इन धीदी से ज़रा कुछ सीखो यार इनकी यहरका देखकर आप इस बात का भी पता लगा सकते हैं कि इनके पास कितरा दिमाग है पर शायद इनके पास दिमाग कुछ जयाद आई है तब यह आगे से धक्का लगाने की जगा गाड़ी का गेट खोल कर कार को पीछे की तरह खीच रहे हैं वादी दीवा दोस्तो मैंने ये तो सुना था कि लड़कियों का दिमाग घुटनों में होता है पर आप वहाँ से भी कायब हो गया ये तो आज ही पता चला दोस्तों भी तक आपने सस्ते नशे करके आदमियों को जूनते हुए देखा होगा पर आज इस सस्ते नशे करने वाली महतरमा को देख लीजिए जो नशा करके जूम बराबर जूम बर नाच रही है पर ये महतरमा सिर्व नाच ही नहीं रही बल्कि ये तो नशे में बिना पूरे कपड़ा पहना ही अपने कमरे से पहर निकल आई पर अब दूसरों के दरवाजे पर टकरा रही है बाबा की इस नाजुक परी को ग्राउंड पर किसने छोड़ दिया भाई लगतारं की दरफ बॉल्स आती जा रही है पर बॉल में शॉर्ट मारना तो दूर कि ठंग से बैट भी नहीं पकड़ पा रही और ये देखो बाउल को हिट करने की कोशिश में यही ग्राउंड पर गिर पड़ी और पीचे से आ रही बाउल ने इन मैडम का चश्मा भी फैंक दिया गजब की बिज़ती आया पताने लोग अपनी इतनी बिज़ती कैसे करा लेते हैं आजकल सोशल भीडिया पर वही वीडियो ज्यादा वारिल हो रही हैं जिनमें लड़किया नाच रही होती हैं और शायद उसी ट्रेंड को फॉलो करने के लिए और अपने फॉलोवर्स बढ़ाने के लिए ये दीदी भी कुछ नया करना चाह रही थी परमसोह से चक्करमेन होने अपना सर ही फोड़ डाला मतलब चाहे हाथ पैर टूड़ जाएं पर ट्रेंड में पीछ नहीं हो सकते जब लड़कियों को बता है कि उनका चनाम सिर्फ मेक अप और शॉपिंग करने के लिए हुआ है तो पता नहीं क्यों ये लोग खत्रों से खेलने को आ जाते हैं जैसी कि ये मोदर्मा लगता है इनका उपर कोई मेक अप का समान चला गया तब इनोंने उतने उपर चड़ने की हिम्मत कर ली और ये लो पापा की परी हवा से आकर गिरी सीधा जमीन पर और ये तनी जोड से गिरी कि अब ये पापा की परी उड़ना तो दूर चल भी नहीं पाएंगी आज महतर्मा अपने बच्चों के कपड़े क्या पहन कर आ गई ये तो फुल बच्ची ही बन गई और बच्चों जैसी हरकते भी करने लगी सच में यार ऐसी लड़कियों को देखकर इनसे पूछने का मन करता है कि छटी बच्ची हो क्या मतलब इन महतर्मा को पच्चपन में बच्चपन के शौक चड़े हैं तो दोस्तों यह थी हमारी एक और इंट्रस्टिंग और फणी वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हाँ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा थैंक्स वर वाचिंग